हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Suraj Patel education में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों जितने भी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट है उन सभी दोस्तों के लिए काफी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आ गया हूँ। यस दोस्तों, क्योंकि ये काफी स्टूडेंट को इंतजार है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। यस दोस्तों, तो आज मैं इस वीडियो में ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के जो स्टूडेंट है S Y J C organisation of commerce and management board exam important question बात करने वाला हूं। यस दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को क्या-क्या बताने वाला हूं, ये सभी बातें आज वीडियो चालू करने के पहले ही मैं आप लोगों को क्लियर कर देता हूं। यस दोस्तों, जैसे कि आपको मैं सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट बात है कि क्वेश्चन नंबर वन जो आती है कि आईएमपी देने वाला हूं। यस दोस्तों, किसका आईएमपी देने वाला हूं दोस्तों? ओसी सब्जेक्ट का। ठीक है, किसका दोस्तों? ओसी सब्जेक्ट का मैं आप लोगों को आईएमपी देने वाला हूं। Then second point हम बात करेंगे कि आपका पेपर, ठीक है, paper pattern कैसे होने वाला है। ठीक है, आपको एग्जाम में पेपर किस तरीके से पूछने वाला है, इस वीडियो में आज वो भी डिस्कस करने वाले हैं। तीसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आज जो मैं आईएमपी आप लोगों को दे रहा हूं, क्या आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा? दूसरा, अगर आएगा, आएगा तो ही दे रहा हूं, नहीं आने वाला होता तो मैं देता ही नहीं। पहली बात दोस्तों, आएगा तो कौन कौन से क्वेश्चन नंबर को कवर करेगा, मतलब क्वेश्चन नंबर वन, टू, ठीक है, थ्री, फोर, फाइव, ऐसे कितने क्वेश्चन को वो कवर कर सकता है, आज हम उसके बारे में बात करेंगे। Then दोस्तों उसके बाद जो बात आती है कि सर आप जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहे हो वो कहां से मिलेगा, जो आईएमपी क्वेश्चन है वो कहां से मिलेगा हमें, तो वो भी बताने वाला हूं। साथ ही साथ मैं आप लोगों को जो paper pattern बताने वाला हूं, ये paper pattern, ठीक है दोस्तों, paper pattern भी आपको कहां से मिलेगा ये भी बताने वाला हूं। दोस्तों आज इस वीडियो में इन बातों पे ध्यान देने वाले हैं। तो ये वीडियो अगर कोई भी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का स्टूडेंट देख रहा है तो प्लीज अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके जुड़ना भूलिए मत, because other subject के भी इंपॉर्टेंस मैं आप लोगों के लिए लाने वाला हूं। साथ ही साथ अगर ये कोई फोर्टीन स्टैंडर्ड, फिफ्टीन, सिक्सटीन, अगर अदर स्टैंडर्ड के स्टूडेंट देख रहे हैं और अगर उनका भाई बहन कजन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का स्टूडेंट है तो प्लीज दोस्तों आप भी इस वीडियो को स्किप ना करें, आप इस वीडियो को उन स्टूडेंट तक जरूर पहुंचाएं जिन्हें इनकी जरूरत है। कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन में जिन जिन स्टूडेंट का अच्छे से स्टडी नहीं हो पाया है उन्हें मेरे इस आईएमपी क्वेश्चन से हेल्प होगा, जो गारंटी आपके बोर्ड एग्जाम में होगा। ये मेरे टीचिंग एक्सपीरियंस बेस पे आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं और ये एग्जाम में आने का भी कह रहा हूं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को फिर से हम चालू करते हैं और देखते हैं कि दोस्तों क्या है और किस तरीके से हमें तैयारी करना है। दोस्तों आप लोगों के सामने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा। बीच में जो मैंने अदर पॉइंट की बात किया हुआ था पांच पॉइंट में से, वो भी पॉइंट मैं बताते बताते क्लियर करूंगा। तो दोस्तों सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, explain the function of marketing in detail. दोस्तों आपको पता है कि मार्केटिंग के क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इस क्वेश्चन को आपको गारंटी करके ही जाना है। Then second question दोस्तों आप लोगों के सामने आ जाएगा, explain the way of meaning of consumer protection. दोस्तों कंज्यूमर प्रोटेक्शन की बात करें तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए organisation of commerce and management, ये बिजनेस की बात हो रही है, तो उसमें कंज्यूमर को लेके काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बात होती है। दोस्तों कॉमर्स के स्टूडेंट हो तो बिजनेस की बात तो हर चीज में होने वाली है, चाहे वो Account सब्जेक्ट हो या थ्योरी सब्जेक्ट हो, उसमें कंज्यूमर को प्रोटेक्शन की बात हमेशा चलती है, तो इसके रिलेटेड सवाल जरूर पूछे जाते हैं। Explain the step of involve in, ठीक है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन। ठीक है दोस्तों आजकल ऑनलाइन का काफी ट्रेंड चल रहा है, तो ये ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के रिलेटेड भी इसके लिए मैंने इसमें एक क्वेश्चन इन्वॉल्व किया है और इस ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आने के काफी ज्यादा चांसेस है दोस्तों। Then दोस्तों इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर आ जाते हैं। What is insurance and explain principle of insurance. दोस्तों कि इसमें दो क्वेश्चन को एक साथ मिलाया हुआ है। दोस्तों अब मुझे जो पॉइंट कवर करना है वो पॉइंट की बात बता देता हूं। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बोला था कि क्वेश्चन आपके paper pattern में कैसे पूछे जाएंगे, तो दोस्तों अब मैं बता देता हूं कि what is insurance and explain the principle of insurance. तो दोस्तों आप लोगों को मैं एक बता दूं कि मैं इंपॉर्टेंस आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूं, साथ ही साथ मैंने आप लोगों के एग्जाम में आने वाले पेपर, तीन पेपर मेरे वेबसाइट पे भी दिया हुआ है, आप चाहे तो वहां जाके इन पेपरों को डाउनलोड कर सकते हो। अभी पहले तो मैं आपको बता देता हूं जो मेरा सेकेंड पॉइंट था कि paper pattern कैसे होने वाला है। यस दोस्तों, तो आप लोगों को मैं अभी बताने वाला हूं जो मेरा सेकेंड पॉइंट था कि आपका paper pattern कैसे होगा, एग्जाम में paper pattern कैसे पूछा जाएगा। तो दोस्तों मैं आप लोगों को paper pattern भी बताने वाला हूं कि इस वीडियो में कि आपको paper pattern कैसे आने वाला है। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको इधर अभी नीचे करके दिखा देता हूं थोड़ा, तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन नंबर जो वन है दोस्तों, आप लोगों के सामने जो क्वेश्चन नंबर वन अभी आप लोगों को दिख रहा है, एक मिनट दोस्तों, हाँ ये रहा क्वेश्चन नंबर वन आप लोगों के लिए ऑब्जेक्टिव होगा, ए बी सी और डी, ये चार ऑप्शन के तरीके से पांच पांच मार्क्स के ऑब्जेक्टिव हो गए। Then आता है क्वेश्चन नंबर सेकेंड, जो इस तरीके से कंसेप्ट वाले दो दो मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। ये दोस्तों मैं आपको paper pattern बता रहा हूँ। Then question number three जो आपके केस स्टडी, आपका ओपिनियन देना है आप लोगों को, ठीक है। Question number four distinct between होगा। Question number five brief answer होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स भी आपका चार चार मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, ठीक है, जस्टिफाई करने के। Then बाद में क्वेश्चन नंबर सेवन जो पांच पांच मार्क्स का होगा और ये ब्रीफ क्वेश्चन में आएंगे। क्वेश्चन नंबर एट सबसे लार्जेस्ट कोई भी एक क्वेश्चन करना है जो काफी बड़े होंगे। दोस्तों दोस्तों जैसे कि अब भी ये मैंने आपको बता दिया paper pattern. तीसरा जो मेरा पॉइंट था कि आपको क्वेश्चन एग्जाम में कैसे पूछे जाएंगे, तो दोस्तों अब मैं इंपॉर्टेंट की ओर चला जाता हूं। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट के वहां आ गया। अभी देखिए इधर पूछा है what is insurance and explain principle of insurance. तो दोस्तों paper pattern वन में जो आपको मेरे आपके वो लोगों के लिए मैंने तीन पेपर दिया, जैसे कि आपको इधर दिख रहा होगा नीचे मैं इधर चेंज कर रहा हूँ पेपर, पेपर नंबर थर्ड ये वाला, ठीक है। ऐसा मैंने तीन पेपर आप लोगों को प्रोवाइड किया है जो आपको नीचे इधर दिख रहा होगा जिस तरीके से मैं चेंज कर रहा हूँ, तो आप जाके जरूर देखना। ये तीन पेपर कहाँ से मिलने वाले वो भी बताऊंगा मैं आपको, आप वेट कीजिए थोड़ा, वीडियो को एंड तक देखिए और अगर अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए चैनल को। दोस्तों अब इस तरीके से जो ये क्वेश्चन पूछा था, ये देखिए सेम इधर भी क्वेश्चन पूछा है, what is wholesaler and explain different function, ठीक है, डिफाइन फंक्शन, उनके फंक्शन भी बताना है। सेम हमें इधर भी, इधर भी यही पूछा है कि इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगर सिर्फ दोस्तों अगर आपको ये पूछा होता what is insurance, दोस्तों ये what is insurance ना आपका ये जो दो दो मार्क्स का क्वेश्चन था, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकेंड ये कवर हो जाता। मतलब कि दोस्तों जो मेरा फोर पॉइंट था कि आप लोगों को जो मैं इंपॉर्टेंस दे रहा हूं वो कौन कौन से क्वेश्चन कवर करेगा। तो दोस्तों अगर आपके paper pattern की बात करूं तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है ऑब्जेक्टिव टाइप है, इसके ऑब्जेक्टिव के लिए भी मैं आपको एमसीक्यूज देने वाला हूं, कहां दूंगा वो भी बता दूंगा एंड में। ये जो क्वेश्चन नंबर टू है ये आपके कवर हो जाएंगे जो मैं क्वेश्चन देने वाला हूं। क्वेश्चन नंबर फोर, फाइव, सिक्स, सेवन और एट ये पूरे क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। मैं आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा वो भी बताते चलूंगा कि कौन सा क्वेश्चन कौन से क्वेश्चन नंबर में आ सकता है दोस्तों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री को छोड़ के बाकी सब क्वेश्चन इसमें कवर हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। I think मैंने अब सब कुछ बता दिया, अब मुझे सिर्फ आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आगे कंटिन्यू करना है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर ध्यान देते हैं दोस्तों।
Explain the responsibility of business toward employee. ठीक है दोस्तों, ये भी क्वेश्चन आपके लिए शायद 5 मार्क्स के लिए आराम से पूछा जा सकता है या तो 4 मार्क्स के लिए। Explain 40 principle of Henri Fayol in detail. दोस्तों ये इंपॉर्टेंट लिख के देता हूं कि आप एग्जाम में गारंटी करके ही जाना, बिना करे मत जाना। और ये क्वेश्चन जो पूछने का मेजोरिटी जो चांस है वो 8 मार्क्स में पूछने का चांस है और इसमें से आप 14 के 14 प्रिंसिपल करके जाइए। Then उसके बाद आता है what is meaning by staffing and describe the importance of staffing. ठीक है दोस्तों, स्टाफिंग का सवाल काफी बार क्वेश्चन ये एग्जाम में पूछे गए हैं। अगर नॉर्मल स्टाफिंग के बारे में पूछा तो क्वेश्चन नंबर 2 में आ सकता है। ठीक है, अगर what is define करके पूछा, थोड़ा लेंदी पूछा तो वो क्वेश्चन नंबर 4 में आ सकता है जो उसका इंपॉर्टेंस होगा, या तो क्वेश्चन नंबर 5 में भी पूछ सकता है। अब बात करते हैं explain in detail 7 pieces of marketing. दोस्तों 7 पीसेस ऑफ मार्केटिंग आपको क्वेश्चन नंबर 5 या तो 8 में ही देखने मिलेगा, क्योंकि ये थोड़ा ब्रीफ क्वेश्चन में आ जाता है। दोस्तों डरिए मत, मैंने आपको कुछ ज्यादा क्वेश्चन नहीं दिया है। ओसी में सिर्फ और सिर्फ 26 क्वेश्चन मैंने आप लोगों के लिए दिया है। अगर दोस्तों आपने 26 क्वेश्चन तैयार कर लिया ना, मैं लिख के दे सकता हूं कि दोस्तों अगर आपने इस क्वेश्चन को तैयारी करके चले जाते हो तो दोस्तों आपको 80 प्लस मार्क्स 100% आ जाएगा। दोस्तों आपको जिस तरीके से मैं क्वेश्चन बता रहा हूं आपको देख के ही पता चल रहा होगा कि हाँ भाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब कुछ भी आलतू फालतू सूरज सर नहीं बता रहे, जो बता रहे वो एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन बता रहे हैं। Then दोस्तों क्वेश्चन नंबर 9 है, who is a consumer, ठीक है, and explain the right of consumer. दोस्तों कंज्यूमर के रिलेटेड डेफिनेटली आप क्वेश्चन करके ही जाना है। Then बाद में दोस्तों है what is outsourcing and explain advantage and disadvantage of outsourcing. दो-, दोस्तों आउटसोर्सिंग के बारे में भी आपको पढ़ के जाना है, एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी पूछा जा सकता है। शायद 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 क्वेश्चन नंबर 4 या तो क्वेश्चन नंबर 5 में आपसे देखो आउटसोर्सिंग की बात किया तो ये क्वेश्चन नंबर 2 में पूछ लेगा अगर what is outsourcing, लेकिन अगर बोला एक्सप्लेन एडवांटेज और डिसएडवांटेज ऑफ आउटसोर्सिंग तो ये क्वेश्चन नंबर 8 में आ, आ सकता है या तो 6 में आ सकता है। या तो दोस्तों अगर वो इस तरीके से भी इस क्वेश्चन को घुमा के भी पूछ सकता है, एक्सप्लेन एडवांटेज ऑफ आउटसोर्सिंग। दोस्तों मैं पूरा आपको निचोड़ के बता रहा हूं कि क्वेश्चन एग्जामिनर आप लोगों से किस तरीके से एग्जाम में पूछ सकता है। जो मैं क्वेश्चन दे रहा हूं इसी क्वेश्चन को तोड़ मरोड़ के पूछ सकता है, लेकिन अगर आपने इसकी तैयारी कर ली तो आपको एग्जाम में क्वेश्चन के आंसर लिखने से कोई रोक नहीं सकता। ठीक है दोस्तों, अब हम आगे चलते हैं और आगे के क्वेश्चन को देखते हैं। हमने 10 क्वेश्चन को कवर कर लिया है इधर। Then उसके बाद दोस्तों 11 क्वेश्चन है, define bank, explain different types of bank. दोस्तों डिफरेंट टाइप्स ऑफ बैंक काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जरूर करके जाइए। दोस्तों जितने भी क्वेश्चन दिया है डेफिनेटली इंपॉर्टेंट ही दिया है, कोई भी बेकार क्वेश्चन नहीं दिया है।
Explain the responsibility of business unit towards society at a large. दोस्तों यार देखो, कोई भी बिजनेस करो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि सोसाइटी को ध्यान में रखते हुए बिजनेस करे। तो ये जो क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम में पूछने के चांसेस है, लेकिन एकदम 100% नहीं बोलूंगा, हाँ भाई 50-50% है कि पूछ सकता है और नहीं भी पूछ सकता है। लेकिन प्रिंसिपल हुआ, 7 पीसेस ऑफ मार्केटिंग हुआ, काफी बार पूछ लेते हैं एग्जाम में। What is organisation, दोस्तों ये काफी इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हमने क्वेश्चन नंबर 2 में भी देखा था, ऑर्गेनाइजेशन पूछा हुआ था, तो क्वेश्चन नंबर 2 मतलब 2 मार्क्स के लिए था। लेकिन explain the importance of organisation अगर ऐसा पूछ लिया तो क्वेश्चन नंबर, आ, 5 या तो 6 में इसका पूछेगा, जो 5 या 4 मार्क्स के लिए होगा। अगर इन्होंने ये पूरा पूछ लिया what is organisation and explain the importance of organisation, तो दोस्तों ये क्वेश्चन नंबर 8 में पूछेगा। यस दोस्तों, then उसके बाद है define entrepreneur and explain its function. देखिए इधर जो दो क्वेश्चन को मिला के पूछा है, क्वेश्चन नंबर 8 में पूछने के काफी ज्यादा चांस है। मैंने ब्रीफ क्वेश्चन लिया है कि अगर आपने ब्रीफ क्वेश्चन की तैयारी कर दी तो छोटे मोटे क्वेश्चन खुद ब खुद तैयार हो जाएंगे। अगर आपने ये, ये क्वेश्चन रीड कर लिया तो देखिए क्वेश्चन नंबर 2 के लिए आप तैयार हो गए, क्योंकि आपने इंटरप्रीनियर पढ़ लिया, उसका डेफिनेशन जो उधर लिखने के 2 मार्क्स के लिए, और अगर आपने ये पूरा क्वेश्चन पढ़ा है तो आपने फंक्शन भी पढ़ लिया है, जो क्वेश्चन नंबर, आ, 4, 5, 6 या 7 में पूछे जा सकते हैं, 4 मार्क, 5 मार्क्स या तो 8 मार्क्स के लिए। तो भाई मतलब आपकी पूरी तैयारी हो जाएगी अगर आपने इस तरीके से स्टडी करना चालू किया। What is wholesaler and explain the different function, ठीक है। Then question number 16 की बात करते हैं, what are the, अच्छा देखिए ऊपर ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी टूवर्ड ऑफ सोसाइटी थी, अब इधर की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बिजनेस की है ये इन्वेस्टर एंड गवर्नमेंट के रिगार्डिंग है, ठीक है। मतलब कि एक बिजनेसमैन की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो उनके इन्वेस्टर है या गवर्नमेंट के जो रूल्स एंड रेगुलेशन है उसको लेके। Then question number 17 की बात करते हैं, define the term of planning and explain the importance of planning. दोस्तों काफी इंपॉर्टेंस हमें ये जरूर करके जाइए। Given define the direct and explain the importance of directing, ठीक है दोस्तों। Then उसके बाद है explain importance of marketing to the society and consumer, काफी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ये क्वेश्चन आप लोगों को दिया है, साथ ही साथ मैंने कुछ 5-6 डिस्टिंक्ट बिटवीन भी दिया है, ठीक है। है पहला है e business and e communication, 21 है डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग। दोस्तों ये डिस्टिंक्ट बिटवीन भी दिया है कि आप इसे भी तैयारी करके चले जाइए, क्योंकि डिस्टिंक्ट बिटवीन भी ऊपर के क्वेश्चन में कवर हो रहे हैं, लेकिन फिर भी एक स्पेसिफिकली मैंने 5-6 डिस्टिंक्ट बिटवीन भी आप लोगों को दे दिया है। Then उसके बाद life insurance and fire insurance, फिर है saving account and current account. दोस्तों इसको तो जरूर करके जाइए, काफी बार एग्जाम में कई बार पूछ चुके हैं। और नीचे वाला भी ऑर्गेनाइजिंग एंड डायरेक्टिंग, ये भी कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। Current account and fix deposit account करके जाइए दोस्तों, ये काफी इंपॉर्टेंट है।
Then बाद में आता है district commissioner and national commission, ठीक है दोस्तों, इसे भी करके जाइए। और आप सभी दोस्तों को आपके एग्जाम के लिए मेरे तरफ से बिग वाला, बिग बिग एकदम बिग ऑल the best, ठीक है। आप अपना एग्जाम बहुत अच्छे से दीजिए, बहुत अच्छे से अटेंड कीजिए। कोई भी प्रॉब्लम हो आप जरूर मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो। अब बात कर लेता हूं कि दोस्तों आपको ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जो पूरा पेपर है ये आपको कहाँ मिलेगा। तो दोस्तों ये कहीं और नहीं, आपको नॉर्मल गूगल पे जाना है मेरे वेबसाइट पे। दोस्तों वेबसाइट का नाम है Suraj Patel education. आप नॉर्मली गूगल पे जाके इधर आपको यूआरएल भी दिख रहा होगा, नॉर्मल जाके आप इधर Suraj Patel education लिखिए। जैसे ही लिखोगे दोस्तों इधर आपको मेन्यू बार दिखेगा, इधर आपको एजुकेशन पे इस जो एरो है इसके ऊपर कर्सर रखना है। Then उसके बाद इधर जूनियर के ऊपर जो एरो है उसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है दोस्तों। एक मिनट में आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो इधर आना है, जैसे ही आप इधर आओगे आपको एस वाई जैसे थोड़ा सा, हाँ ये देखिए थोड़ा लेगिंग हो रहा है नेट की वजह से, इधर एस वाई जैसी पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप दोस्तों अगर इसके ऊपर क्लिक करते हो आपको अगर एडवर्टाइजिंग आएगा तो उसको क्लोज कर देना, या तो आपको उसके रिगार्डिंग कुछ रीड करना है तो आप ओपन करके रीड भी कर सकते हो। लेकिन दोस्तों जैसे ही आप वो क्लोज करोगे आपके सामने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड को लेके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो प्लस paper pattern हर एक चीज मिल जाएंगे। साथ ही साथ में इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी पुट कर रहा हूं तो आपको वो भी मिल जाएंगे। दोस्तों जैसे कि अभी मैं आपको ओसी का बता रहा था, सेम ओसी का ही ये आप लोगों को मिल जाएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इधर आपको लिखा हुआ भी दिख रहा है। साथ ही साथ आप अगर नीचे जाते हो तो आपको देखिए एमसीक्यूज भी मिल जाएगा और भी मैं एमसीक्यूज आप लोगों के लिए पुट करने वाला हूं। दोस्तों ये Economic का इंपॉर्टेंस आपको मिल जाएगा जिसके रिगार्डिंग मैं वीडियो बहुत जल्द ही बना के आप लोगों को देने वाला हूं। साथ ही साथ अगर आप नीचे जाओगे तो देखिए ओसी का आपको paper pattern मिल जाएगा एग्जाम का, ठीक है दोस्तों। बाजू का पिक्चर अभी तक इसलिए डाउनलोड नहीं है क्योंकि थोड़ा नेट इशू है, नेट थोड़ा स्लो है, बफरिंग होने में थोड़ा टाइम लगता है। जैसे कि इधर आपको दिख रहा होगा बफरिंग हो रहा है, ये देखिए इधर आपको पिक्चर भी दिख रहा है। ये देखिए क्वेश्चन पेपर दो, मतलब ये दूसरा है, तीन तक का मैंने उसमें पुट किया है, आपको Account सब्जेक्ट के भी मिल जाएंगे। और अगर दोस्तों आपको मेरे से कांटेक्ट करना है तो इसी के अंदर आपको मेरा नंबर भी मिल जाएगा। जैसे कि आपको मैंने ओसी का आज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया है तो आप इधर से ओपन कर लीजिए। जैसे कि मैं आपको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। एक जैसे ही आप ओपन करोगे तो दोस्तों आप थोड़ा नीचे चले जाइए, ठीक है, इधर आपके सामने एक पिक्चर आने वाला है जो मैंने बना के पुट किया हुआ है। ठीक है, नेट बफरिंग हो रहा है ऊपर, जैसे कि आप देख सकते हो। मैं नीचे का जब तक दिखा देता हूँ। ये देखिए जितने भी क्वेश्चन दिए थे आप इधर से क्वेश्चन को लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, देन आप नीचे आ जाइए, देखिए 26 क्वेश्चन, और अभी भी बोल रहा हूँ एग्जाम के लिए all the best, best of luck दोस्तों। एंड दोस्तों आपको इधर देखिए प्रैक्टिस पेपर का खुद ब खुद लिंक दे दिया है ओसी का, जो मैं अभी आपको इधर ये प्रैक्टिस पेपर दिखा रहा था ना तीनों नीचे का अकाउंट्स का, तो आप दोस्तों यहाँ से भी जाके डाउनलोड कर सकते हो इको का। ठीक है दोस्तों, और आपको इधर कॉन्टेक्ट नंबर चाहिए तो दोस्तों ये रहा मेरा कॉन्टेक्ट नंबर इधर नीचे, आप इस कॉन्टेक्ट से भी मुझे कॉन्टेक्ट करके अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए तैयार रहूंगा। लेकिन उसके टाइम होंगे कि दोपहर में 3 से 5 के बीच आप कांटेक्ट करना, मैं आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। ठीक है दोस्तों, तो फिर से मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।